Brought to you by Howzat. First game free. Download the app now.
Bharat बनाम श्रीलंका स्टंप्स तीन सौ सत्तावन पे छः लेकिन जिस खिलाड़ी को आज सभी देखने आए थे विराट कोहली विराट कोहली से उम्मीदें थीं कि उनका बल्ला बोलेगा लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो 45 रन पर पवेलियन लौटे। हमारे साथ इस वक्त बहुत सारे फैंस हैं जो अभी अभी भी जो है एक्साइटेड हैं क्योंकि उनको ऐसी उम्मीद है कि जब सेकंड इनिंग्स आएगी तो वहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि कि फैंस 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 का जो जोश है वो कम नहीं हो रहा है क्योंकि वो अपने किंग कोहली को जो है रन करते हुए देखना चाहते हैं। हमारे साथ बहुत सारे फैंस हैं। मैम, आज का जो डे वन था, अगर आप उसके बारे में बता सके, विराट कोहली की बैटिंग प्लस अभी तक जो हमने किया है उसके बारे में।
It was fantastic. VIRAT KOHLI को लाइव देखने का मतलब मेरा ड्रीम था, आज मैंने उसको देखा और overall it was a very nice journey.
So अगर फीलिंग्स की बात करें, VIRAT KOHLI coming in in the ground and getting out, going back to the pavilion, what was the, I mean your feeling, first feeling?
I was sad. I was sad at that time, but still it's okay, मतलब ठीक है।
आप कुछ कहना?
I was so happy कि मैंने विराट कोहली को देखा। बस।
ओके, तो अगर बात रन्स की की जाए, बात विराट कोहली के ओवर द इयर्स परफॉर्मेंस की की जाए, तो और भी बहुत सारे हमारे साथ फैंस हैं। आप, आप क्या कहना चाहेंगे विराट कोहली 2011 का विराट कोहली और 2022 का विराट कोहली?
मैं कोहली को फर्स्ट मैच से देखते आ रहा हूँ। जमैका 2011 में उन्होंने टेस्ट डेब्यू करा था धोनी के अंडर, और आज उनका सोवा मैच है मोहाली में 2022 में। सो फ़र्क दिखा है कि पहले वो कैसे थे और अब उनकी बैटिंग एकदम मास्टर क्लास हो चुकी है।
बैटिंग मास्टर क्लास हो चुकी है और उम्मीदें भी बहुत हैं। हमारे साथ मैम हैं। मैम, विराट कोहली ने इंडियन टीम को एक अलग प्लेटफॉर्म पे पहुंचाया है, चाहे वो टेस्ट क्रिकेट हो, ओडीआई हो, टी ट्वेंटी हो। आज जब आप ग्राउंड में उन्हें देख रही थी, आपकी क्या फीलिंग्स थी और आप क्या सोच के आए थे? विराट कोहली का अच्छा बड़ा स्कोर हो या फिर विराट कोहली इस मैच में एक, एक ऐसी भूमिका निभाए जिससे भारत ये जो है इस मैच श्रीलंका अगेंस्ट उसको जीतने में कामयाब हो सके?
देखो, विराट कोहली की तो मैं पहले से ही बहुत बड़ी फ़ैन हूँ, लेकिन गर्ल्स तो विराट कोहली की वैसे ही बहुत बड़ी फ़ैन है, उसको देख करके एकदम चेयर हो जाती हैं। और आज जब उसको लाइव देखा तो लाइव देख के हम लोग एकदम ऐसे हो गए कि हाँ। और उसके साथ अनुष्का भी आई थी, उसको भी टीवी पे बार बार जूम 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 करके दिखा रहे थे। <laughs> तो ठीक है, बहुत बहुत मज़ा आया। और पहले का विराट कोहली और अभी के विराट कोहली में कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। वो पहले भी बहुत ज़्यादा बिंदास था, आज भी बहुत ज़्यादा बिंदास है।
नहीं, मैं निराश तो ज़्यादा नहीं हुआ, मतलब जब विराट ने 45 बनाए तो मैं, मैं बहुत रोया आज।
पचास करना चाहिए था ना। आज मेरे आँखों में खून के आँसू हैं। लेकिन ऋषभ
कोहली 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 कोहली।
भाई बोलने दो। अरे भाई, ऋषभ ने अच्छा किया तो बैलेंस हो गया। 2011 के कोहली और 2021 के कोहली में सिर्फ़ दाढ़ी का फ़र्क है। प्लेयर वो तगड़ा आज भी है, हाइट सेम है। बहुत मज़ा आया देख के आज।
जैसे कि फैंस हैं उनके रिएक्शंस अलग अलग हैं, लेकिन अगर ओवरऑल बात की जाए तो आज भारत ने 300 से ज़्यादा रन बनाए हैं स्टंप्स के ऊपर में और उम्मीद है कि एक अच्छी जो है शुरुआत दी है भारत ने। डे टू पर अब देखना होगा कि भारत कितने जो है रन और बनाने की कोशिश करता है और कब अपनी पारी को या तो डिक्लेयर करता है या फिर श्रीलंकन टीम इंडियन साइड को आउट करने में कामयाब होती है।